हेलो फ्रेंज स्वाकति आपका हमार यूटूब चैनल हेल्थ ब्यूट ट्रीट में फ्रेंज आज में आपके लिए विटामिन सी का एक बहुती अमेजिंग टोनर लेकर आई हूँ जो आपकी स्कीन पर 100% वर्क करेगा यानि आपकी स्कीन को प्रैटनप बनाएगा स्मूद बनाएगा जिससे आपकी स्कीन में किलियरेटि दिखेगी साथ ही ये टोनर आपकी लिटकती लूज स्कीन को बूष्ट करके टाइटनप करता है अजिं साइन की प्रोब्लम को खत्म करता है यूनो उम्र बढ़ने के साथ साथ स्कीन में मेलानिन का प्रोडेक्शन बढ़ जाता है जिसके कारण हाइपर पिग्मेंटेशन, डार्क पेचिस, एंड बराउनी स्पोर्ट्स जैसी प्रोब्लम हो जाते हैं तो मेलानिन के प्रोडेक्शन को ये कम करेगा इसकलेरेशन को रेडियूच करेगा लार्ज ओपन पोर्स को खत्म करेगा एंड डैमेज स्कीन को रिपेर करके स्कीन को किलीन, किलियर एंड इवन बनाएगा बरैटनप बनाएगा गलोइंग बनाएगा फ्रेंस बहुती सिंपल है इसे बनाना और यूज करना तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और पसंद आजाए तो लाइक कर दीजे साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पास में देगे बेल आइकन को दबाईए ताकि आने वाली सब भी वीडियो की नोट के सनाब तक सबसे पहले पहुँच पाए इस टोनर को बनाने के लिए आपने सबसे पहले विटामिन C की एक टैबलेट लेकर उसे पाउडर फोर्म में ले आना है ये आपको ज़्यादा मेहंगी नहीं पड़ेगी बहुती कमदाम में किसी भी मेडिकल इस्टोर से आसानी से मिल जाएगी तो पाउडर बनाने के बाद आपने से किसी खाली कंटेनर में एड़ कर लेना है अगर आपके पास कंटेनर नहीं है तो आप बाउल का भी इस्तिमार कर सकते हैं नेक्स्ट आपने इसमें एक चमच के करीब अलोविरे जैल एड़ करना है फ्रेंस अलोविरे जैल आपने मार्किट वाला ही लेना है क्योंकि जो फ्रेंस अलोविरे जैल होता है आप उसे ज़्यादा दिन तक इस्टोर नहीं कर सकते तो आप भी मार्किट वाला ही यूज करें लाश्टली आप इसमें हाप गोटल के करीब रोज वाटर डाल कर इसे सैक करते हुए मिक्स कर लीजे ताकि जो विटामिन सी का पाउडर है वो सभी इंग्रिडिन्स के साथ अच्छे से घूल मिल जाए तो फाइनली आपका विटामिन सी टोनर बनकर रेड़ी हो चुका है अब आप इसे यूज कर सकते हैं पहले आप पैच टेस्ट कर लीजे कि आपको विटामिन सी सूट करता है या नहीं फिर आप फेस को वोस करकी किलीन करकी इसे अपने चहरे पर इस्पडर कीजिए अगर आपके पास इस्परे नहीं है तो आप कोटन की हैल्प से भी इसे अपलाई कर सकते हैं इसे एफजरू होने में ज़्यादा ताइम नहीं लगेगा एक दम से ये आपकी skin के अंदर absorb हो जाएगा तो जब भी आपकी skin में अच्छे से absorb हो जाए तो आपने इसे दो बारा apply करके छोड़ देना है इसका कोई side effect नहीं है आप इसे दिन में दो बार तीन बार जितनी मरजी चाहे यूज़ कर सकते हैं बट ध्यान रहें आप इसे अपलाई करके sunlight में नहीं जाना है तो आप इसे यूज़ कीजिए अगर आप market वाले toner परचेज नहीं कर सकते इससे आपकी skin tight enough होगी bright enough होगी और radiant glowing भी बनेगी तो आप इसे बना कर यूज़ कीजिए I hope girls आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो फिली इस वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए और हमारी चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि हम आपके लिए और भी नएने वीडियो लेकर आते रहें तो friends मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टिकेंड बाई बाई